नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं बात करने वाला हूँ Dahlberg daisy के बारे में। इसे थाइमोफाइला भी बोलते हैं और येलो कलर में देखिए बहुत छोटा छोटा फूल देता है और इसका पत्ता भी बहुत सुंदर दिखता है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए मेरा गुलाब का पौधा था और गुलाब खिला भी हुआ है, ये ब्लश है और नया पौधा है इसीलिए कलर नहीं आ रहा है। विंटर में बहुत बढ़िया कलर देता है ये। तो यहाँ पे देखिए सीड गिर गया था और पौधा उगाया है और ये एक वीड्स जैसा ही रहता है और अपने आप सारे गमले में फैल जाता है दोस्तों। हवा में इसका सीड उड़ता है और दूसरे गमले में भी हो जाता है और बहुत छोटा छोटा सीड रहता है इसका और बहुत सारा प्लांट बन जाता है एक साल के बाद आपके गार्डन में। जिस गमले में आपको लगाना है वहाँ पर ही सीड डालना चाहिए और इसको अगर आप अपरूटेड करते हैं या फिर दूसरे जगह पे लगाते हैं तो प्लांट मरने का ख़तरा रहता है क्योंकि इसका रूट बहुत सॉफ्ट होता है। और मैं दिखा रहा हूँ आपको कैसे इसको दूसरे पॉट में मैं ट्रांसप्लांट करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, एक मेरा खाली गमला था और गमला इसे बड़ा भी नहीं चाहिए, करीब आपका चार इंच छः इंच का गमले में ये आराम से हो जाएगा। और ये देखिए यहाँ पे मैं लगाया हूँ, दो प्लांट है ये। और इसको जब आप निकालते हैं तो साइड से ऐसे मिट्टी चारों तरफ से ये करके कुड़ाई करके इसको निकालना चाहिए। इसको अगर आप ऐसे खींच देंगे तो ये मर जाएगा दोस्तों। जब आप लगाएंगे इसका रूट बहुत सॉफ्ट रहता है और बहुत नाजुक प्लांट भी है, इसीलिए इस प्लांट को मैं ऑनलाइन नहीं भेजता हूँ। बहुत सारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर मांगते हैं, लेकिन इसका सीड लेना ही ठीक रहता है। और सीड अभी नहीं है, कुछ दिनों के बाद सीड भी आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए मैं पानी दे रहा हूँ और आपको हल्के हाथों से ही पानी देना है। पानी को स्प्रे बोतल से या फिर ऐसे हल्के हाथों से जैसे सिंचाई करते हैं वैसे आपको देना है। और इसको छाँव में ही रखना है जब तक ये सेट ना हो जाए। देखिए यहाँ पे मेरा एडेनियम का गमला है, ये तो जीनिया है, उसके पीछे मैं दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी सीड गिर के ये सब उग आया है। और ये देखिए बहुत छोटा छोटा प्लांट और ये दूसरे गमले पे आप लगा सकते हैं, लेकिन जब क्लाउडी डे हो या फिर बारिश थोड़ा हो रहा हो तो आप ये ट्रांसप्लांट कीजिएगा और धूप में मत कीजिएगा। धूप में अगर करेंगे तो ये जल जाएगा दोस्तों। और छाँव में ही रखिएगा इसको और मॉइस्ट रखिएगा जब आप ट्रांसप्लांट कर रहे हो। और डायरेक्ट सीड उसी गमले में डालना बहुत बढ़िया रहता है क्योंकि वहाँ पे ये उगाता है और ज़्यादा फर्टिलाइज़र नहीं, इसे कुछ भी नहीं चाहिए दोस्तों। और आप वेल ड्रेन मीडिया लीजिए, सैंडी सॉइल और थोड़ा गोबर का खाद 90 परसेंट के करीब सैंडी सॉइल और 10 परसेंट के करीब गोबर का खाद लीजिए। और पानी भी ये ज़्यादा रिक्वायर नहीं करता है, ड्रॉट टॉलरेंस प्लांट है। और फ्लावरिंग सीज़न दोस्तों इसका ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी भी सीज़न में ये फ्लावरिंग कर देता है। ये देखिए मेरा एडेनियम का और एक पौधा है और यहाँ पे भी देखिए दोस्तों बहुत कमाल का फूल आ रहा है और ये फूल सब खिल चुका है देखिए। और यहाँ पे भी देखिए ये उगाया है और बहुत ही कम मेंटेनेंस में और बिगिनर्स के लिए बहुत बढ़िया पौधा बोलूँगा दोस्तों। ये देखिए इसका ऐसे जब फ्लावर स्पेंड हो जाता है और ये देखिएगा ये सीड बन रहा है, सीड पॉट ऐसे में आ जाता है दोस्तों। और ये अगर आप कलेक्ट नहीं करेंगे तो हवा में उड़ के इधर उधर गिर के सारे गमले में हो जाता है। तो एक प्लांट अगर आपका बन गया तो चार पाँच महीने तक फूल देता है, उसके बाद फिर आपको सीड डालना पड़ता है दोस्तों। इसका सीड मैं दिखा रहा हूँ आपको, देखिए ये वाला देखिए बहुत छोटा छोटा इसका सीड आता है। ये देखिए हाथ में लेकर अगर मसलते हैं आप तो ये देखिए ये काला काला सीड आपको दिख रहा होगा। इसको अगर आप गमले में ज़्यादा नीचे नहीं दबाना है, ऊपरी हिस्से में ही डालना है, क्योंकि ये मिट्टी में हवा में ही उड़ के पोलिनेट होता है दोस्तों। और देखिए यहाँ पे अगर आप ये सैंड में भी डाल देंगे तो ये उग आएगा। यहाँ पे देखिए मैं डाल दे रहा हूँ। और डालने के बाद दोस्तों कुछ भी करना नहीं पड़ता है, ये दस बारह दिन के बाद उगाता है। सनलाइट की बात करें तो दोस्तों फुल सन में ये चलता है और सनलाइट नहीं आने पर फ्लावरिंग भी नहीं करता है। तो फुल सन में रखिए इसे और पानी दो दिन में एक बार दीजिए। पानी ज़्यादा देंगे तो रूट रॉट होने का चांस रहता है अगर आपका ड्रेनेज होल ठीक नहीं है। और अगर सैंडी सॉइल में लगा हुआ है तो रेगुलर आप पानी दे सकते हैं। और गमला छोटा लीजिए, ज़्यादा बड़ा गमला मत लीजिए। आपका मैक्सिमम एट इंच के अंदर ही लेना चाहिए, चार इंच में भी हो जाएगा दोस्तों ये। पेस्ट और इंसेक्ट की बात करें तो मिलीबग लगते हैं दोस्तों और कुछ नहीं लगते हैं, एफिड्स ये सब तो लगते ही नहीं हैं इस पर। तो मिलीबग लगने पर आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं या फिर सुपर सोनाटा रहता है, सुपर सोनाटा आप पाँच छः ड्रॉप एक लीटर में लेके पौधों में स्प्रे कर सकते हैं। वो एक ऑर्गेनिक चीज़ है और बहुत बढ़िया काम में आता है दोस्तों, लेकिन थोड़ा कॉस्टली रहता है। इसका मेन फ्लावरिंग सीजन रहता है आपका दोस्तों रेनी सीजन के बाद। अभी देखिए ज़ोरदार ये फूल देगा आपका स्प्रिंग तक। स्प्रिंग के बाद थोड़ा आ, समर में थोड़ा ये सूखता है, तभी आप इसका सीड कलेक्ट कीजिएगा। समर में बहुत सारा सीड ये देता है और बहुत सुंदर सुंदर फूल और एक साथ दोस्तों सौ दो सौ फूल खिलता है। तो हैंगिंग बास्केट के लिए भी ये बहुत बढ़िया प्लांट है क्योंकि नीचे झुका हुआ रहता है। फर्टिलाइज़र की अगर बात करें तो दोस्तों एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस, उससे आप एक चुटकी बस इतना सा एक चम्मच भी नहीं, एक चुटकी आधा लीटर पानी में लेके गमले में डाल सकते हैं। बहुत ही कम फर्टिलाइज़र में ज़्यादा फूल देने वाला पौधा है और मेरा फेवरेट में से एक है दोस्तों। तो आज का ये पौधा आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए पौधों के साथ। नमस्कार।